दोस्तो यदि आप टेली प्राइम सॉप्ट वेयर में बेहद आसानी के साथ कारी करना सीखना चाहते हैं GST से रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं तो इस संबन्द में मेरे चैनल पर जो वीडियो अपलोड हैं उनको देखकर जानकारी ले सकते हैं जान अरजन कर सकते हैं सीख सकते हैं इसके लावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस करके औल पर भी क्लिक कर दें तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आजम क्या सीखने जाएंगे आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा दोस्तों आजम जानेंगे टेली प्राइम सॉप्ट वेर में हम जो भी एंट्रीज करते हैं उन एंट्रीज के आधार पर GSTR 3V रिटन आटोमेटिक तयार होती है तो जो हमारी की गई एंट्रीज के आधार पर आटोमेटिक GSTR 3V रिटन तयार हुई उसको हम कहां पर जाकर देखेंगे और देखने के बाद हम उसको किस तरह से समझेंगे यह आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा दोस्तो इससे पहले मैंने अपने चैनल पर वीडियो अपलोड की है जिसमें मैंने बताया है कि टेली प्राइम सब्टोवेर में आप जो भी एंट्रीज करते हैं उन एंट्रीज के आधार पर आटोमेटिक अपने आप GSTR 1 रिटन तयार होता है इसको कैसे देखना है और कैसे समझना है यह मैंने इस वीडियो में बताया है यदि आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो अभी जो वीडियो आप देख रहे हैं कि हमको gstr3v return कहाँ पर जाकर देखना है, gateway of tally मुखमीन हैं दोस्तों, और यहाँ पर gstr3v return, जो automatic हमारी की गई entries के आदार पर तैयार हुई है, उसको देखने के लिए हमको जाना होगा display more reports में, display more reports को select करके मैंने enterprise कर दिया, फिर हमें जाना होगा istatory reports में, istatory reports को select करके मैंने enterprise कर दिया, और फिर हमको जाना है gstr reports में, तो gstr reports को select करके मैंने enterprise कर दिया, हम आगए gstr reports में, अब यहाँ पर हमको gstr3v देखना है, तो gstr3v को select करके मैंने enterprise कर दिया, इस तरह से आप आएंगे, तो यहाँ पर देखेंगे, तो GSTR 3V आपको show रहे और इस जगे पर आपकी की गई entries के आदार पर automatic GSTR 3V return तैयार हो जाएगी अब यहाँ पर दोस्तो GSTR 3V return जो है वो quarterly basis पर भी file की जाएगी आनि 1 April 2021 और इसके बाद की बात कर रहे हैं तो 1 April 2021 और इससे आगे के लिए जो GSTR 3V return है वो quarterly basis पर भी file की जाएगी और monthly basis पर भी file की जाएगी जिनका turnover previous financial year में 5 करोड रुपई से जाधा रहा था उनके लिए mandatory है कि वो अपनी GSTR 3V return monthly basis पर ही file करेंगे लेकिन जिनका turnover previous financial year में 5 करोड रुपई से कम रहा था तो उनके लिए दो option थे एक तो ये कि वे QRMP scheme में चले जाएं QRMP scheme यानि quarterly return monthly payment में चले जाएं और जो लोग QRMP scheme में चले गए वो अपनी GSTR 3V return quarterly basis पर file करेंगे दूसरा option उनके पास ये था कि वे QRMP scheme को option ना करें यदि उन्होंने QRMP scheme को option नहीं किया है तो वे भी अपनी GSTR 3V return monthly basis पर फाइल करेंगे अब यहाँ पर जो भी आपको करना है अगर आप मंतली हैं तो क्या करेंगे alt के साथ app to press कर देंगे और मंतकत आप यहाँ पर period ले लेंगे यहाँ पर period के अंतरगत आपने जो भी एंट्रीज की होगी वह आपको इस जगह पर मिल जाएंगे उसका data आपको इस जगह पर मिल जाएगा quarterly में हैं तो आप alt के साथ app to press कर देते हैं हमारी जो रवन टेटर से वह quarterly है तो यहाँ पर January to March quarter हमको लेना है तो एक एक दो हजार बाइस से लेकर और 31 तीन दो हजार बाइस मैंने इस जगह पर कर दिया अब देखिए यहाँ पर आ गए जीएश्टिया थीवी और एक जनवरी दो हजार बाइस से लेकर 31 मार्च दो हजार बाइस यानि पूरा quarter इस जगह पर आ गया यह उसकी period हो गया ठीक न अब इस period में दोस्तों हमने जो भी entries की है ओन entries में जो भी entries हमारी जीएश्टिया थीवी से related थी वो इसमें सामिल हो गई और इसका data भी इसमें आ गया तो किस तरह से आपको देखना है कहां पर जाकर देखना है वो तो आपको समझ में आ गया अब यहां पर दोस्तों जो जानकारी जाती है हमारी जीएश्टिया थीवी में तो कौनसी जानकारी आपकी जाएगी किस टेविल के अंतरकत जाएगी यह आपको बहुत ही detail में और बहुत ही सरल भासा में आपको बताया जाएगा लाश्ट तक बने रहे हैं वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्य इसका मतलब यह है कि इस period में जो period मैंने यहाँ पर select कर रखा है इस quarter में मैंने 31 entries की हैं ठीके न तो यहाँ पर total voucher आ रहे हैं total voucher entry मैंने 31 की हैं नीचे आते हैं तो यहाँ पर include in return और इसमें so right 26 तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आपने इस quarter में 31 entries की जिन में से include in return आपकी जो GSTR 3V return है उसमें 26 entries include की गई है जो आपकी GSTR 3V से related है ठीके न तो आपको इस तरह समझना है इसके बाद यहाँ पर participating in return tables है तो इसमें 26 हो रहा है कि 26 इसमें सामिल की गई है अब नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको शोगा not relevant in this return और इसमें 4 entries हो रहे इसका मतलब क्या है not relevant in this return इसका मतलब यह है कि आपकी GSTR 3V से यह 4 entry है वो related नहीं है ठीके न तो इसको जब हम select करके enterprise करते हैं तो देखिए एक तो contra voucher की entry है जो की हमने की थी इस period में तो यह इस GSTR 3V से related नहीं है इसलिए इसको इसमें include नहीं किया गया है इसके अलावा non GSTR transaction मैंने किये यहाँ पर जो payment और receipt की entry की है यह भी हमारी GSTR 3V return में नहीं जाएंगी इनका data नहीं जाएगा इसलिए इनको क्या किया गया है not relevant in returns में रख दिया गया ठीक ना अब यहाँ पर 26 entry तो ऐसी है जो कि इस return से सामिल हो गई चार ऐसी है जो कि relevant नहीं है इस return से तो 30 हो ग एक entry σε है हमारी जब आपको यहाँ पर कोई भी अंकस हो तो आपको इस तरह समझना है कि एक entry हमारी से है जगे 24-5 आपकी entry हो सकते हैं तो आपको उसी तरह से इसको समझना है एक है यहाँ पर इसका मतलब यह कहा जा रहा है कि यह जो एक entry है यह आपकी GSTR 3V return से related तो है लेकिन इसमें आपने गलती कर रखी है, इसको सोधारी है, जिससे कि ये जो entry, इसका data भी आपकी नीचे यहाँ पर जो table है, उसमें सामिल हो सके, और ये दोस्तों आपको करना बहुत जरूरी होगा, यहाँ पर 0 होना चाहिए, यदि यहाँ पर 2, 4, 5 आपके सामने, माली जी जगया प उनको आपको solve करना होगा, उनमें जो भी correction मांगे जा रहे हैं, उन correction को करना होगा, और फिर यहाँ पर 0 करने के बाद वाद 5 आपकी यहाँ पर लानी होगे, तो किस तरह से करते हैं, एक example देता हूँ, तो यहाँ पर एक show रहा है, तो मैं इसको selector के enterprise कर देता हूँ, enterprise करेंगे, तो यहाँ पर show रहा है, number of voucher with incomplete mismatch in information, चूँकि एक है हमारे case में, तो एक सो रहा है, आपके case में 5, 7, 8 होंगे, तो 8 यहाँ पर इस जगे से 100 हो जाएंगे, अब हमको इसको solve करना है, तो नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर mismatch due to tax amount modified in voucher, यहाँ पर यह कहा रहा है कि tax amount जो है, वो modify कीज़ी है, इस voucher में, तो इसको select करके हम enterprise कर देते हैं, हमको modify करना है, और यहाँ से इस entry को निकाल कर इसके data को table में लाना है, अब इस जगे पर जब हम आए, तो यहाँ पर बताया जा रहा है difference, tax amount में, यहाँ पर difference बताया जा रहा है, 216 रुपई का, 108 इस जब करना है, तो इसको हमको solve करना है, तो यहीं से हम क्या करेंगे, control के साथ enterprise कर देंगे, मैंने control के साथ enterprise किया, तो यह entry हमारे सामने, खोल कर आगे और यहाँ पर हम जो भी गलती उसको सुदार कर सकते हैं, अब देखिए, मैंने यहाँ पर क्या गलती की है, कि यह जो amount स इस पर 12% tax है, लेकिन मैंने यहाँ पर tax की laser नहीं लगाए, इस वज़े से यह entry हमारी miss match में चली गई, तो इसको हम solve कर लेते हैं, जो भी आपका miss match हो, उस तरह से आपको solve करना है, मैंने यहाँ पर CGST और SGST लगा दिया, क्योंकि गंगा टेटर्स हमारी state की party है, तो यहाँ पर CGST tax calculate होगा, अब देखिए, 216 रुपए को difference आ रहा था, वो 108 और 108, 216 रुपए हो गया है, और इसको हम इस तरह से कर लेते हैं, accept, accept किया तो जो entry हमारी miss match में थी, वो यहाँ से निकल गई, और यहाँ पर भी कोई भी हमारा voucher ऐसा नहीं सो रहा है, जिसमें की miss match हो, और इस जगह जब हम आए तो यह 0 इस जगह पर show होने लगा, इसका मतलब जो entry हमारी miss match में पड़ी हुई थी, उसका data भी अब हमारी table में सामिल हो गया, और हमको यह करना भी है, तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर हमेसा 0 ही होना चाहिए, इसके बाद अब हम आते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर है 3.1 table, तो जो भी हम entries करते हैं, वो entries यहाँ पर देखेंगे, जब हमने entry की थी, तो मैंने कोई भी वहाँ पर table नहीं डाली थी, कि हमारी entry जो है 3.1 table में जाए, यह entry हमारी 3.2 table में जाए, यह 4 number की table में जाए, यह 5 number की table में जाए, ऐसा मैं से ये सारे के सारे जोँ है न वो अलग-अलग divide होका अलग-अलग table में आ गए तो उसका कारण यह है दोस्तों कि जब हम laser create करते हैं और laser create करते समय हम वहां पर जो भी पार्टी का laser create की यह हमने उनका laser create करते समय जो भी हम वहां पर state डालते हैं जो भी GSTN डालते हैं और उनको हम अन्राइस्टर कंजूमर रेगुलर कंपोईशन में डिफाइन करते हैं तो उसी आधार पर हमारी एंट्री जिस टेबल में जानी होती है उस टेबल में चली जाती है इसके अलावा जब हम इस्टोक आइटम बनाते हैं तो इस्टोक आइटम बनाते हैं वो इस्टोक आइटम पर टेकहँ है या वो एक्जैम है तो हम वहां पर state करते हैं और कितने % टेको है वहां पर शेट करते हैं तो उस जादार पर अपने आप देली हैओ कि प्रायम सप्टिवेर्ग में जाना हुझा यिवह होता है उस टेबल में वो लाके रख आपने सेल की है वो सारी की सारी आपकी स्टेविल में आ जाएगी एंड इन्वर्ड सप्प्लाइज लाइबल टू रिवर्स चाजब इसके अलावा आपने कोई सप्लाइ ली है यानि आपने पर्चेश की यह कोई सर्विस या गोट्स जो की रिवर्स चार्ज मेकनिस्म के तहट आता है, जिस तरह से की GTA की बात करें, गुर्षेट ट्रांसपोर्ट एजनसी से जो हम फ्रेट चार्ज हमारे उपर लगता है, तो उस फ्रेट चार्ज पर RCM है, तो क्या किया हमने, जो हमने GTA की सर्विस ली, है ना, तो सर्विस हमने रिशिप की, प हमारी ही होगी, तो यहाँ पर इस टेविल में दोना चीज आगे, एक तो जो आपने आपने सेल की है, कैसी भी सेल की हो, वो सारी की सारी सेल आपको यहाँ पर आनी है, इसके अलावागा किसी को भी सेल की हो, अन्रिश्टर को सेल की हो, कंजूमर को की हो, है ना, रिश्टर क 42,720 रुपए गी जो हमने sell की उस आदार पर हमारी integrated tax में यानि IGST tax में अर्थात हमने जो sell की अपनी state से बाहर की और उस पर 35,549 रुपए मैंने collect की है तो यह हमारी liability होगी क्योंकि हम जो sell करते हैं करते समय जो भी हम tax ग्राक से लेते हैं collect करते हैं वह हमारी liability होती है government को हमको इसको pay करना होता है तो IGST की head में हमारी liability कितनी होगी 35,549 रुपए मेरी case में और CGST और SGST यानि हमने अपनी state में sell की तो CGST और SGST tax वहाँ पर collect किया तो 13,284 रुपए 30 पैसे CGST के head में और 13,284 रुपए 30 पैसे SGST के head में हमारी liability बनी और CES में भी हमारी 9,642 रुपए की liability बनी CES मतलब कुछ product ऐसे होते जैसे की पान मसाला है टोवो को product है तो उन पर GST tax तो होता ही साथ इसाथ CES tax भी होता है तो उसकी liability हमारी इतनी बनी तो ये दोस्तों जो table होती है वो आपकी होती है total liability की table और कौन सी liability आएगी जो आपने supplies की है वो भी इस table में आएगी इसके अलावा आपने invert supplies ली है जो की RCM के तहत आती है और उसमें receivers जो है उसी को tax pay करना होता वो भी इसके अंतरगत आएगी तो पहले इस table को अच्छी तर किया select करके और enterprise कर दिया जब हमने enterprise किया तो इसके 5 उपभाग आ गए A B C D और E इसी तरह से जब हम GST portal पर जाएंगे तो GST portal पर भी हम जब यहां पर आएंगे तो यह देखे 3.1 table है और यहां पर भी दोस्तों A B C D E 5 उपभाग आपको इस जगह पर मिलेंगे तो यह 5 उप taxable supplies other than zero rated, nil rated, exempted तो जो आपने taxable supply की है वो आपको 3.1 table की A table है उसमें डालना है तो यहां पर जब हम देख रहे हैं तो देखिए 3.1 table की A table है इस पर लिखा हुगा outward taxable supplies तो यहां पर हम क्या कर देंगे 4,58,320 रुपए डाल देंगे यहां पर total taxable value में और इसके बाद 35,149 रुपए डाल देंगे Igst के head में 13,284 रुपए 30 पैसे और 13,284 रुपए 30 पैसे CZSt की head में डाल देंगे और 16 में हमारी जो liability वन रहे है वो है 9,632 रुपए की तो यहां पर हम 16 में डाल देंगे 9,632 रुपए तो एसके बाद B table है B table क्या है आउटबर taxable supply zero rated यानी आप अपनी country से बाहर जो sell कर रहे हैं वो आपकी sell आएगी इसमें B-table में चुकि मेरे case में ऐसी कोई sell नहीं है तो हम इसको खाली छोड़ दाएंगे ठीक ना इसके बाद C, C में क्या है other outward supplies nil rated exempt तो जो आपने supply की है यानि 7,42,720 रुपए की जो आपने supply की है न उसमें से 4,58,320 तो taxable product आपने sell किया लेकिन 2,6,400 रुपए आपने जो exempt था यानि जिस पर कोई भी tax नहीं था ऐसा product sell किया है तो वो आ जाएगा stable में C में है न अधर outward supply nil rated exempt तो यहाँ पर क्या करेंगे हम हमारे case में 2,6,400 रुपए है तो यहाँ पर हम डाल देंगे C में 2,6,400 रुपए ठीक है डाल देंगे और यहाँ पर कोई tax तो लगना नहीं इस पर तो यह सब tax के जो freight charge तो 8,000 रुपए है और 8,000 रुपए पर 5% हमको tax pay करना है तो यह हमारी state से बाहर की जो ट्रांसपोर्ट था वह हमारी state से बाहर का था तो 8,000 रुपए पर 5% 400 रुपए हमारी liability वनी इसके अंतरकत है न तो हम कह करेंगे यहाँ पर inverse supply liable to reverse charge यहाँ पर taxable value में 8,000 आ इसके बाद है non-GST outward supplies तो यहाँ पर देखेंगे इस जगह पर भी आपको non-GST outward supplies हो रही है चुकि इसमें हमारी कोई है नहीं non-GST outward supplies का मतलब यह है कि आपने जो supply की उसमें कुछ supply ऐसी हो जिस पर की जो GST से अलग है जैसे कि petrol है डीजल है आधी इस तरह के हैं तो वह आपक इस डेटा को GST portal पर ले जाएंगे तो अपने आप जिस table में आपका यह data हो रहा है वो उसी table में automatic आ जाएगा ना यह table का जो होगा B का C का D का E का जिस भी table का होगा वो इस table में आ जाएगा और जिस table में कुछ भी नहीं हो खाली रह जाएगे तो यह अपने आप हो जाएग आपका ठीक है तो आपको समझ में आगया होगा 3.1 table को आपको किस तरह से समझना है और यहाँ पर जब हम देख रहे हैं तो 71,799 रुपज शाट पैसे है कि हमारे tax amount की liability बन रही है जो कि headwise आपको समझनी होगे ना integrated tax में कितना है cgst और sgst कितना है तो 3.1 table को हम समझते हैं कि हम समझ चुके ठीक है आप 3.1 table को मैंने समझ लिया अब मैं क्या करता हूँ इसको नीचे आ जाता हूँ नीचे जब आते हैं तो देखिए यहाँ पर 3.2 table है तो जब आप gst portal पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको दोस्तो 3.2 table भी मिलेगी जिसमें लिखा हुआ इंटर इ table की है अपनी स्टेट से बाहर तो वो तो यहाँ पर outward taxable supplies में आ जाएगी लेकिन किसकी कौन सी entry आपकी जो है 3.2 table में जाएंगी यह भी दोस्तों देखिए of the supplies shown in 3.1a तो 3.1a है 3.1a क्या है यह जिसमें की हमारी outward taxable supplies आ रही है तो यदि आपने आपकी जो supply आपने की है जो की 8 table के अंतरकत आ रही है तो of the supplies shown in 3.1 above details of interstate supplies made to unregistered person, composition taxable person, UIN holder इसका मतलब यह है कि यह जो supply आपने किये 7,42,720 इसमें से आपने जो taxable supply की थी 4,58,320 रुपई की जो हमने supply किये taxable तो उसमें से 2,26,800 रुपई की supply में ने ऐसी की है जो कि हमारी state से बाहर के किसी unregistered person को composition taxable person को या UIN holder को की गई है तो वो इसी में से आ जाईगी यह अलग से नहीं हो आप जैसे यहाँ पर 26,544 रुपई जो आपको tax देना है वो 71,390 है इसी में से अलग हो गया ही है यह इसी के अंतरकत आएगी अलग से नहीं है आपका समझ के आपको आगया होगा इस 4,88,320 र तो आपको समझ में आ गया होगा 3.2 table में कौन सी आएगी यानि 3.1 की ए table में जो भी आपने taxable supply की है उसमें से ऐसी taxable supply आपने की है जो कि अपनी state से बाहर की है अपनी state से बाहर के किसी unreistered person को की है consumer को की है composition taxable person को की है या UIN holder को की है तो वो आपकी यहाँ पर 3.2 table में आ ज purchase होगी होगी अब मैं क्या करता हूँ इनको कर देता हूँ हाइड जिससे की आगे की बाद alt के साथ F1 प्रेस किया अब हम फिर से उस इस ती में आ गए है अब आपको बताते हैं मैंने आपको 3.2 table और 3.1 table की बारे में बता दिया इसके बाद है four number की table eligible ITC है अब eligible ITC का मतलब क्या है इसका मतलब यह है दोस्तों कि जब हम purchase करते हैं हमने जो purchase की तो purchase करने पर जब हम tax दे कर आते हैं यानि 3.1 table थी वो तो हमारी liability की हो गई 7,799 रुपशाट पैसे टोटल हमारी tax reliability बनी लेकिन जो हमने purchase की purchase करते समय जो हम tax pay करके आते हैं वो हमारी होती है input tax credit यानि eligible ITC जो हमारी ITC eligible है यानि जिसको हम लेने के लिए पात रहे हैं तो जो हमने purchase की purchase करते समय जो हम tax दे कर आए तो इसमें देखिए यहाँ पर 67,108 र रुपए जो है वो सेस के tax के column में हमारी जो ITC बन रही है इसको हम claim करेंगे तो GSTR 3B में हमको अपनी आउटवर्ट सप्लाइज की जानकारी भी देनी होती है यानि liability भी दिखानी होती है और eligible ITC जो ITC वो भी हम claim करते हैं तो यहाँ पर जो figure है वो इस तरह से आ रहा है आप क इस जगह पर देखें इस जगह पर इसमें आपको रखना होता है और यहां से यदि आप सारा data पहुंच जागा मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं यह आप online फाइल करते तो आपको इस तरह से टेबल वाइस आपको जानकारी देनी हुए सबसे पहले इंपोर्ट आप सर्वि इंपोर्ट आपको आपको आपका टेक्स है इंटीग्रेटिड होगा क्योंकि आप अपनी कंट्री से बार करेंगे तो आई जीएस टी बनेगा या फिर आपको सीजी एस्टी नहीं बनेगा इसलिए कॉलम इस जगह पर हाइड है इसके बाद है इनवर्ट सप्लाइज लाइ लाइबिल्टि हमारी बनी थी वह हमारी जो जी टी आनि अर सीम के तहट जो भी रियूिति बनती है वह वह हमारी एलिपियम होती है उसके इनवर्ट सप्लाइबल टॉ रिवर्स चार्ज यहां पर आइज्ट की हर्माट यहां पर टालेंगे शिर्प का अमांट जाएगा तो चार सुरुपए में इस जगे पर डाल देंगे हैं इसके बाद इनवर्ट सप्लाइज फ्रम आईसडी तो आईसडी के द्वारा आपने कोई सप्लाइज लिए आईसडी की और उसके द्वारा आपकी यदि कोई ITC बनती तो आपकी इस कॉलम में आ जाएगी यहां पर भी है य आईसडी की नहीं इसके अलावा आपकी कोई ITC बनती है तो जो हम नॉर्मल पर्षिज करते हैं वो हमारी ITC होती ओल अधर ITC की है तो ओल अधर ITC की कॉलम में हम क्या करेंगे अपने केस में यहां पर हम डाल देंगे औल अधर ITC में 661 008 रपए है तो यहां पर डाल देंगे आईजीस्टी में 68120 रपए और स्रेटियस्टी की कोई भी हमारी जो ITC नहीं बन रही है हमारी जो ITC वो cgst और sgst की हेड में है तो cgst की हेड में 660 6600 6608 रोपै упra असने पित आपी 6608 तो यह इस तरह से हम और स्थे के कॉलम में तब 46000 रुपै ситу से स्के कॉलम में यहां पर नीशे आएंगे तो ए इफीरी वर्सल नियुक्त सलब का मतलब तो मतलब किया है कि आILL उन्होंने आपके लिए क fatal तो आपको ITC वापस करनी होगी तो हम क्या करेंगे अधर्स में इसी कोई इस्तिधि बनती है कोई हमको करनी है ITC पर सब्सक्राइब करना यहां टाल देंगे और इसके बाद हमारे क्या होगा जो पतकर आज जाएगे न हमने यहां पर डाल देते इन वर्ट इमें में 400 रुपए तो देखें यहां पर नेट ITC में सो रहा है IGST के हैड में 400 रुपए CGST SGST के हैड में 66108, 66108 तो CGST और SGST के हैड में नेट ITC एविलेबल आए जाएगी आपकी 66108, 66108 और 77000 आजाएगी आपकी से से के कॉलम में इसके नीचे जो है न वहाँ पर आपको नेट ITC आविलेबल इस जगे से सो जाएगा तो इसको भी दोस्तों मैं समझता हूँ आप समझ गया होंगे ठीक है अब हम इसको भी अल्ट के साथ एब बन प्रेस कर देते हैं अब हमने चार नंबर टेबल भी समझ ली इसका पांच नंबर टेबल आएगी तो इसमें क्या होगा वैल्यू ऑप एग्जेंट निल रेटेट एंड नॉन जीस्ट इनवर्ड सप्लाइज याने आपने जो भी पर्चेश की है कौन सी पर्चेश की है अब देखिए एलिजबल आइटी सी में क्या हुआ जो भी आपने टेक्स बना था टेक्स है ना तो टेक्सेवल पर्चेश क है जो आपने पर्चेश की है तो टेक्सेवल पर्चेश तो आपकी लिजबल आईटी सी में आगी क्योंकि उसमें आपको टेक्स कलेम करना था अब यह कौन सी आ जाएगी ऐसी पर्चेश जो की एक्जम्ट है निल रेटेट या नोन जीस्ट इनवर्ड सप्लाई आपने लि जाए है न और ऐसा कोई प्रोड़क्त है जिस इस पर की जो की एक्जम्ट है जी अस्त एक्सिके कंतर निल रेटेट तो यहाँ पर आपको इस तरह से समझ में आ गया हुआ इसके बाद होती फाइब पॉइंट वंट टेबल है न तो यहाँ पर जब हम आते हैं दोस्तों यह देखिए फाइब पॉइंट बंट टेबल इंट्रेस्ट एंड लेट फीस है न तो इसमें क्या होता है कि यह जो लेट पाइप पॉइंट बंट वी रेटन हम डूडेट के बाद फाइल करते हैं जैसे दूडेट माली जी बीस तारिक है और हम 25 तारिक को फाइल करते तो पांस दिन की हमारे उपर लेट फीस लगेगी तो जो लेट फीस हमारी बनेगी वो तो केलकुलेट करके आपकी आजाएगी अपने आप भी है यहां पर अपने आप आ जाएगी जैसे डिट्स रुपाए हाई यह अपने आप आए ते न तो यह अपने आप आजाएगी एंट्रेस्ट क्या होता है जो आपने माली जी एक लाक रुपए की आपकी लाइविल्टी बनी और बीस तारिक तक आपको जीस और खुरनीक्यॅ करनी तो इसे गытविल्टेस्ट करने थी और इक लाख रुपए का जो टैक्स आपको भी करना था थी तारिक को जाएगी ऑ्टी यह आपको स्वेम से कल्कुलेट करना होगा और इस टेवल के अंतरकत आपको रखना होगा और उसको पे भी करना होगा तो देखिए 3.1 टेबल में आपको समझ में आ गया कि 3.1 टेबल हमारी लाइविलिटी की थी तो जब आप इधर देखेंगे इसके जब अंदर जाते हैं तो जो मैंने बताया तो उस तरह से आपको देखेंगे और उपर देखेंगे तो यहां पर आपको इंटिग्रेटर एक सेंटर टेक्स में जो भी लाइविल्टी बनी है वह आपको जो इस जगह पर बन रही है सेस आधी की वह आपको इस जगह पर सो जाएगी 3.2 टेबल में इस जगह पर सो जाएगा CZST, HZST, IGST और CES में आपने जो भी ITC क्लैम किये वह इस जगह पर सो जाएगी एक्जम्ट एं रिल्डेटेट जो हमने इनवर्ड शप्लाइज दी पर्चेज की थी तो वह कितनी किये 25600 रुपई की किये तो 25600 रुपई आपको इस जगह पर सो ज जब फाइल करने के बाद तो 6.1 टेवल भी आ जाएगी इसमें payment of tax होगा तो यहां पर देखिए paid through cash है ना तो इस जगह पर जो 400 रुपई हैं आपको यह ध्यान रखना है यह जो हमारी liability बन रही थी invert supply liable to reverse charge में 400 रुपई यह 400 रुपई आपको cash laser से ही पे करने पड़ेंग यह क्या करना होगा आपको pay करना होगा और pay करते ही आपको 400 रुपई की ITC भी आप claim कर पाएंगे ठीक है तो यह 400 रुपई इस जगह पर लिखकर आ जाएंगे जब आप इस तरह से भरने जाएंगे 400 रुपई यहां पर आ जाएंगे और pay through credit तो जो आपकी जो liability बन रही यह जगह पर आ रही है वो टोटल तीनों मिलाके cghtsghti ghtsghts सारा मिलाके इस जगह पर पता चल जाएगा कि आपने electronic credit laser से कितनी जो आपकी liability तो आपको यह समझना है ठीक है अब यह सारी बात है दोस्तों आपको समझ में आगे होगी कि किस तरह से हम इसकी जानकारी देंगे अब यहाँ पर table wise जो जानकारी होती है आपको table wise ही वहाँ पर भी जानकारी देनी होगी इसके साथी साथ हमको एक काम और करना होगा इसी में आप पर कोई tax की liability बनती है तो वो liability भी आपको pay करनी होगी और यहाँ पर जो setup है उसका भी एक नियम होता है जैसे कि हमारी IGST की head म फिर आपकी CGST से setup होगी उसके बाद भी IGST की कोई liability बच जाती है तो आपकी SGST का जो आपका input tax credit है ITC उससे setup हो जाई है तो इस तरह से इसका rule है CGST क्या होगा CGST की जो liability है पहले आपकी IGST के IT setup होगी फिर CGST से setup होगी और उसके बाद SGST से setup नहीं होगी CGST और SGST की liability आपस में एक दूसरे setup नहीं होगी इसी तरह से सेस का amount है तो सेस में देख रहे है तो 76,000 रुपे की हमारी ITC बन रही है और 96,000 रुपे हमको liability बन रही है तो 76,000 में से 9,600 रुपे माइनस कर देंगे तो हमारी ITC ही बचेगी तो इस स्तितिती में क्या होगा जब अब आप इस data को यहां से देखिए अब यहां से क्या होता है घसन फाईर स्विद्व हमठाइम्ट करते है इसके लिए आपको यहां पर एक्सपोर्ट पर जाना होगा एक्सपोर्ट पर जाकर E- Noch और एक की बाद का सबचन फाईर्ट बहुँन होगा लेकिन आपको और ध्य सब्सक्राइब तूटल टेक्सेवल वेल्यू एक कॉलम में लाया है अंदर कहीं भी आपको डिफाइड नहीं करना है अलग अलग लग अब यह जो थ्री पेल्ट बन ते बल्ल है तो यहां पर शिर्फ टेक्स नहीं मिलत तो आपको क्या करना है कि आपको यहां पर invoice वाइज जानकारी नहीं देनी है, party वाइज जानकारी भी नहीं देनी है, आपने किसको sell किया, consumer को किया, या फिर आपने unregistered को किया, अलग-अलग कोई जानकारी नहीं देनी है, सिर्फ आप consolidate जानकारी देनी है, tax value देना है total, जो भी आउटवर्ट सप्लाइज की, उसकी date में लिया, किस party से लिया, यह कोई जानकारी आपको नहीं देनी होती है, आपको सिर्फ और जब आप ITC claim करने जाएंगे, तो वहाँ taxable value भी नहीं देनी होती है, आपको सिर्फ tax का amount देना होता है, जो भी आप claim करने जा रहे हैं, सिर्फ वो tax का amount ही वहाँ पर जाता है, बा जब आप इस data को ले कर जाएंगे, तो GST portal अपने आप setup कर देगा, और जब आपकी input tax credit जाधा है, यानि जब आप ITC claim करने जा रहे है, वो ज़्यादा है, जैसे इस case में हम देख रहे हैं, तो देखें, यहाँ पर क्या है कि हमारी ITC जाधा है, ITC हमको कितनी claim, ITC जो है, वो जैसे माल लीजी एक, इसे समझ, sales amount से समझ लेते, sales में क्या है, हमारी 46,000 रुपए की तो ITC है, और sales amount का जो हमको देना है, पे करना है, वो है सिर्फ 962 रुपए, तो 76,000 रुपए में से 962 रुपए यदि हम हाटा देंगे, तो जो पैसा बचेगा, वो हमारी ITC बच गई, यानि हमारी जो liability तो उसको भी हमने अपनी ITC से setup कर दिया, उसके बाद जो हमारी ITC बच गई, वो क्या होगा, हमारे electronic credit laser में, GST portal पर 100 होती रहेगी, और आगे जब हमारी liability बनेगी, तो जैसे अगले महीने में हम जाते हैं, और वहाँ पर हमारी 76,000 रुपए जो sales है, इसमें हम कोई पर्चे जैसा नहीं करते हैं, जिससे कि हमारी sales के ITC बने और यहाँ पर 20,000 बन जाते हैं, तो हमारी जो बची हुई ITC electronic credit laser में, उससे 20,000 setup हो जाएंगे, तो आपको कोई भी payment नहीं करना होगा, आपको payment तभी करना होगा, GSTR 3BM जबकि आपकी liability जादा हो, और ITC कम हो तो liability बची जाएगी, ITC सारी खतम हो जाएगी, setup करने के बाद, तब आपको tax pay करना होगा, और tax भी हमको यहीं पर pay करना होता है, GSTR 3BM भी पे करना होता है, और दोस्तों जो हमारी जानकारी मैंने आपको बताए, consolidated जानकारी जाती है, बिलवाई जानकारी नहीं जाती है, व आपने किस को sell की है, कौन सा invoice number है, कितने percentage का, कितना माल sell की है, तो उसमें सारी जानकारी चली है, यहाँ पर नहीं मांगी जाती है, इसी तरह से eligible ITC की बात करें, तो क्या होता है, कि यहाँ पर हमको cable tax amount डालना होता है, यह कहां से match होता है, कि हमारे जो supplier है, क्योंकि जो हमने GST portal पर, GSTR 2A generate हो जाएगा, तो GSTR 2A में, वो सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी, invoice number भी मिलेंगे, उसमें, किस percentage का माल उनोंने से आपको sell की है, वो सब कुछ मिल जाएगा, तो उससे आपकी यह match हो जाएगी, तो matching वहाँ हो जाएगी है, यानि आपकी liability है, उसकी matching हो जाए तो वो से अपनी sell की जानकारी GSTR 1 में देंगे, तो सारी detail देंगे, कि हमने ये invoice हमको, उन्होंने ये invoice दिया, ये, ये, माल बेचा, इस percentage का माल बेचा, तो उससे आपकी ITC जो है, वो setup का समझ में आ जाएगा, तो इस तरह से आप जो है, वो इसको समझ सकते हैं, तो मैं समझ अच्छता हूं कि आज का topic आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, वीडियो अच्छी लगी हो, तो like करें, धन्यवाद,